Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम baju ki cutting बताने जा रहे हैं, जिसकी लंबाई तीन इंच है और सीना तीस इंच है। तो सबसे पहले हम अपना फैब्रिक दिखा देते हैं। ये देखिए, ये हमारा बाजू का फैब्रिक है और इसे हमने डबल फोल्ड में कर रखा है, ये अस्तर वाला है। तो ये देखिए, ये हाफ में पंद्रह इंच ऐसे चौड़ाई है और ऐसे हमें तीन इंच लंबाई चाहिए। एक इंच मार्जिन रखते हुए चार इंच इसकी लंबाई रखती है। अब इसे हम चार फोल्ड में कर लेंगे। तो ऐसे लंबाई और चौड़ाई हो गया। अब हमें इसमें रखना है मोहरी। तो मोहरी है हमारा दस इंच, तो उसका हाफ हो गया पाँच। इसमें डेढ़ इंच हम रखेंगे मार्जिन, एक इंच भी रख सकते हैं। इसके बाद ऐसे इसकी लंबाई लेंगे और यहाँ से ऐसे फोल्ड कर लेंगे, उसका हाफ इंच यानी चार, चार का आधा हो गया दो। और यहाँ पर हमें कटिंग से कटिंग पे निशान लगा लेंगे। यहाँ से हमें इस तरह से लाइनिंग देंगे। और हमारे बॉडी के आर्म होल का जो गोलाई है यानी मुद्दे का जो गोलाई है वो छः इंच है, तो हम इसे साढ़े पाँच इंच रखेंगे। अब यहाँ ऊपर से यहाँ फिटिंग तक हमें गोलाई का शेप लगाना है। तो यहाँ से उठाते हुए ऐसे ऐसे हमको ला के इसमें मिला देना है। यहाँ से दो इंच बिल्कुल सीधा होना चाहिए। उसके बाद यहाँ से इसकी गोलाई का शेप लग गया। तो ये देखिए, ये हमारा तीन इंच बाजू की परफेक्ट ड्राफ्टिंग रेडी हो गया। अब इसकी कटिंग करके दिखाते हैं। ये देखिए, ये इसकी कटिंग रेडी हुआ। अब इसमें गहराई शेप लगाना है। तो जहाँ से हमारा फिटिंग का निशान है वहाँ से लगभग आधा इंच ऐसे आधा इंच का बीच में शेप लगाते हुए यहाँ से हमें गहराई का शेप लगा देना है। अब इसकी कटिंग कर लेंगे और जो सामने ज्वाइंट है इस, इसको खोल देंगे। ये तीन इंच baju ki cutting रेडी हुआ। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.